हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप लोग। आज हम बात करने वाले हैं RPSC assistant professor exam के बारे में, और जब आप एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेते हैं तब आपकी क्या सैलरी रहती है, क्या scope रहता है, किस तरह का ये फील्ड है, किस तरह के प्रमोशन लेवल्स हैं, उन सब के बारे में हम बात करने वाले हैं। जैसा कि आप टाइटल पढ़ रहे हैं यहाँ पर, career after qualifying RPSC assistant professor exam. तो चलो बात करते हैं इसके बारे में। सबसे पहले अपन बात करने वाले हैं कि जब आप एक बार जब आप एक बार इंटरव्यू को क्वालिफाई कर लेते हैं, भाई तीन जो स्टेप्स हैं वो होते हैं, प्राइमरीली तीन स्टेप्स होते हैं आपके पास में। पेपर वन होता है जो जीके का पेपर होता है, देन आपके पास में paper second plus paper third आपके पास में होता है सब्जेक्ट का पेपर, है ना। अगर इन तीनों को मिलाकर देखा जाए बच्चों तो ये होता है आपका 200 नंबर का। एंड देन आपका इंटरव्यू आता है, और ये इंटरव्यू आपका होता है 24 नंबर का। ये टोटल तीनों मिला के आपके बनते हैं 224 नंबर के। और अगर मैं फिजिक्स के एग्जाम की बात करूं तो लास्ट दो सालों से जो कट ऑफ जा रही है वो 115 के से एक सौ उनतीस के आस सॉरी 127 के आसपास जा रही है। बात कर रहा हूं मैं ओबीसी कैटेगरी की। जनरल के लिए अगर देखा जाए तो ये 130 के आसपास रहती है। अगर आपके पास में 130 स्कोर है तो आप लगभग सेफ माने जा सकते हो। भाई ये तो हो गई पेपर के पैटर्न की बात, पेपर की बात मोटा मोटी कि किस तरह से पेपर होता है। Once you qualify this exam, qualify करने के बाद में आपको मिलता है assistant RPSC assistant professor का जॉब। ये जॉब जब आपको मिलता है तब इसमें क्या किस तरह से प्रोसीजर होता है। जाते ही आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, आपको जॉब मिलती है। जॉब मिलने के बाद में जब आप कॉलेज में जाते हो तो जैसा कि हर राजस्थान के सर्विस में होता है, आपको मिलता है दो साल का प्रोबेशन ईयर। तो दो साल का आपको क्या मिलता है, प्रोबेशन मिलता है। ये जो दो साल का प्रोबेशन रहता है Aspirants, ये दो साल का प्रोबेशन में आपको <clears throat> सैलरी जो मिलती है, भाई सैलरी भी मिलती होगी, प्रोबेशन है तो सैलरी तो मिलेगी ही भाई। तो सैलरी जब आपको मिलती है तब इस सैलरी का अपन एक बार देख लेते हैं किस तरह से आपको सैलरी मिलती है। देखो आपको twenty five forty two five hundred आपको मिलता है, जो कि आपको यहाँ पर मिलता है सैलरी के फॉर्म में, ठीक है। ये ग्रोस सैलरी आपको मिलती है बच्चों, लेकिन इस ग्रोस में से कट जाता है, डिडक्शन होता है। एक होता है आपके पास में अठारह सौ रुपये का जो होता है आपके प्रोविडेंट फंड के लिए, एंड देन आपके पास में होता है एट सेवेंटी फाइव आपका आर जी एच एस के लिए, राजस्थान हेल्थ सर्विस के लिए आपका का डिडक्शन होता है। तो कुल मिलाकर अगर आप इसको देखोगे तो आपका उनचालीस हज़ार आठ सौ के आसपास लगभग आपको क्या पड़ेगी, सैलरी पड़ जाएगी इन द प्रोबेशन.
अब इसमें भी कोई चॉइस है। सपोज करो कि आप प्रीवियसली किसी गवर्नमेंट जॉब में और उस गवर्नमेंट जॉब में अच्छी खासी सैलरी मिल रही है, ठीक है, तो आप दोनों में से कोई चूज कर सकते हो। प्रोबेशन वाली सैलरी चूज कर लो assistant professor की, या फिर जो प्रीवियस प्रीवियस जॉब में थे आप, उस जॉब की सैलरी भी आप चूज कर सकते हो। तो दोनों में से कोई भी एक सैलरी आप चूज कर सकते हो जो आपको अच्छी लगती है, आपके लिए फ़ायदेमंद है। अगर आपको ऐसा लगता है कि जो पिछली जॉब थी उसकी सैलरी थोड़ी ज़्यादा है, थोड़ी अच्छी है, तो आप वो भी चूज़ कर सकते हो। इसमें आपके लिए चॉइस रहती है। चलो भाई, दो साल के बाद में जब प्रोबेशन एंड होता है, प्रोबेशन जैसे ही एंड होता है, आपके पास में बेसिक पे रहता है सत्तावन सात सौ का, और बेसिक पे के बाद में आपको डीए भी मिलता है। देखो प्रोबेशन में ना तो आपको डीए मिलता है ना आपको एचआरए मिलता है। भाई अगर मिलता भी है तो ये सब कुछ इस ग्रोस में इंक्लूडेड है, टोटल आपको यही मिलता है और कुछ एक्स्ट्रा इससे नहीं मिलता है। एक फिक्स सैलरी मिलती है बयालीस पाँच सौ की, उसमें से भी डिडक्शन हो जाते हैं। एक आपका प्रोविडेंट फंड का डिडक्शन होता है, दूसरा आपका डिडक्शन होता है हेल्थ सर्विसेज से रिलेटेड, मेडिकल से आपका डिडक्शन हो जाता है। फिर <clears throat> आफ्टर द प्रोबेशन आपको सत्तावन सात सौ की सैलरी के आसपास मिलता है, ये आपकी बेसिक होती है, प्लस आपको डीए मिलता है, प्लस आपको एचआरए मिलता है, और प्लस जो भी सर्विसेज होती हैं इस जॉब के लिए वो आपको सब प्रोवाइड कराई जाती है। इसके बाद में डिडक्शन होना शुरू होता है, भाई इनकम टैक्स का डिडक्शन होता है, और भी जैसे प्रोविडेंट फंड हो गया, हेल्थ सर्विसेज हो गई, इन सब का डिडक्शन करके अगर मैं एवरेज निकालूं, ऑन एवरेज आपके पास में 65 से लेकर 75 तक, 65 से लेकर 75,000 आपको जब प्रोबेशन एंड होता है तब आपको इन हैंड सैलरी मिल जाती है। आफ्टर द डिडक्शन में बात कर रहा हूँ, आफ्टर द डिडक्शन में बात कर रहा हूँ कि आपकी ग्रोस सैलरी तो इससे भी ज़्यादा होगी, बट डिडक्शन कट रहे हैं, डिडक्शन जा रहे हैं, आफ्टर डिडक्शन के आपके 65,000 से 75,000 में डिपेंड करता है, क्योंकि एचआरए जो है वो सिटी टू सिटी डिपेंड करता है, कहीं पे 9% है, कहीं पे 18% है, उसके हिसाब से ये आपकी सैलरी बन जाती है। बात करते हैं जब आप इस जॉब में आते हो, इस जॉब में कुछ क्वेश्चंस है जो आपको अपने आप से पूछने चाहिए। क्या है, क्या आपके पास में पीएचडी है या नहीं? ये क्वेश्चन एक सेंट्रल क्वेश्चन है assistant professor की जॉब में, क्योंकि अगर आपके पास में पीएचडी है तब आपका प्रमोशन ज़्यादा जल्दी होता है। भाई प्रमोशन की तीन स्टेज होती है, एक होता है आपके पास में assistant professor, एक होता है आपके पास में एसोसिएट प्रोफेसर, एक होता है आपके पास में प्रोफेसर, और फिर आपके पास में होता है प्रिंसिपल।
पहले जो चलता था तरीका कि आपके अगर आपने assistant professor ज्वाइन किया है उसके आपको 18 साल बाद में एसोसिएट बनाएंगे एंड then so on, उस तरह का कोई मेथड चलता था। उसके 9 साल बाद में एसोसिएट बनाएंगे, फिर आपको प्रोफेसर बनाएंगे, फिर आपको प्रिंसिपल बनाएंगे, लेकिन वो एक लेंदी प्रोसेस होता था। तो जो ओल्ड प्रोसेस था, जो न्यू प्रोसेस आया है वो न्यू प्रोसेस काफ़ी थोड़ा ईजी है, ईजी कर दिया गया है। अगर आपके पास में पीएचडी है, ठीक है, सपोज करो आपके पास में पीएचडी नहीं है, अगर नहीं है तो 9 साल तक, 9 साल बाद में आपको असिस्टेंट से एसोसिएट बना दिया जाएगा। फिर एसोसिएट से आपको प्रोफेसर बनने में भी 9 साल का गैप दिया जाएगा। फिर आपको मिलेगी प्रिंसिपल की पोस्ट अगर आप अभी भी एज लिमिट के अंदर है। होता ऐसा है कि जब आपको ये जॉब मिलती है तो आपकी एज लिमिट इतनी ज़्यादा हो जाती है कि कई कई बार आपको प्रमोशन के लिए वो रोक लेती है। बट अगर आपके एज लिमिट विद इन एज है तब आपको ये भी प्रमोशन मिल सकता है, that is the principal of a college. ये जो प्रमोशंस होते हैं यूजुअली ये 9 इयर्स लेते हैं, ठीक है, यूजुअली ये 9 इयर्स लेते हैं। नाइन साल, 9 साल के बाद में आपको ये प्रमोशन दे दिया जाता है, असिस्टेंट से 9 साल बाद एसोसिएट एंड then आपके बाद में प्रोफेसर की जॉब लग जाती है। लेकिन अगर आपके पास में पीएचडी है एस्पिरेंट्स, अगर आपके पास में पीएचडी है तो ये इस प्रमोशन की प्रोसेस में बहुत हेल्पफुल रहती है, क्योंकि सपोज करो आपके पास में पीएचडी है, देन आपके पास में एमएससी टीचिंग का एक्सपीरियंस है, ये दोनों मिलाकर आपको बहुत जल्दी प्रमोशन करा सकते हैं, आपको जो बहुत जल्दी प्रमोट करा सकते हैं। सपोज करो कि आप एज assistant professor किसी दूसरे स्टूडेंट को पीएचडी करवा रहे हो, देन आप प्लस आपका जो एमएससी का एक्सपीरियंस है, ये दोनों मिलाकर आपको 9 साल से पहले पहले ही हो सकता है आपको वो सैलरी दिलवा दे जो एक एसोसिएट प्रोफेसर को मिल रही है। हालांकि ऐसा हो सकता है कि आपको डेजिग्नेशन ना मिले, लेकिन सैलरी आपको एसोसिएट प्रोफेसर वाली ही मिल सकती है। तो इसकी सैलरी बहुत ज़्यादा है, एसोसिएट प्रोफेसर प्रोफेसर की सैलरी बहुत ज़्यादा होती है बच्चों। ग्रोथ में सैलरी तीन तीन लाख, साढ़े तीन लाख, चार लाख के आसपास भी चली जाती है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी के जो प्रोफेसर होते हैं उनकी सैलरी और भी शानदार होती है। लेकिन ये सब फायदा देखिए, प्रमोशन विदाउट पीएचडी और ओनली बाय टीचिंग मैंने बता दिया है आपको, लेकिन ये सब फायदा आपको तभी मिल पाएगा जब आप RPSC assistant professor की जॉब पर लगोगे। अगर लगोगे ही नहीं तो ये फायदा आपको कैसे मिल पाएगा? तो इस फायदे को उठाने के लिए आपको तैयारी करनी होगी, RPSC assistant professor की तैयारी करनी होगी। और अगर आप तैयारी करना चाहते हैं बच्चों तो IFAS से बेहतरीन प्लेटफॉर्म आपके लिए कोई नहीं होगा। IFS previous year questions analysis, free videos, जो स्ट्रेटेजी वीडियो है आपको फ्री में प्रोवाइड कराता है। इसके लिए आपको IFAS की वेबसाइट पर विजिट करना होगा। करंटली RPSC assistant professor का एग्जाम चल रहा है, जिसके तहत अगर आप टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करना चाहते हैं तो just at the price of nine one ninety nine आपको IFAS की टेस्ट सीरीज़ भी प्रोवाइड की जा रही है। तो आई होप कि ये इन्फॉर्मेशन आपको सही लगी होगी। अगर सही लगी है तो बहुत ही बढ़िया बात है। अगले वीडियो में मिलेंगे aspirants. Thank you very much. तब तक के लिए गुड बाय, अलविदा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much. Happy learning.